पानी के एंगा रबेटे जी सुरीमान इनको माइक दीचें दादा जी आप भी पूछेंगे कुछ अचा जी अभी आएगा माइक खड़े रहो आप सिता राम साब गुरू के चड़नों में नमन अश्रीबाद गुरू जी मैं बाबा शाम खाटू शाम जी का छोटा सा बगतू और मैं बहुत अराद्य मांता हूं लेकिन मैं उनकी नित्पूजा नहीं कर पाता मन में मेरे बाबा है नित्पूजा नहीं कर पाता क्या आप मैं जो रोजाना नित्पूजा करते हैं सुवह शाम बजन करते हैं पहली बात तो आप क्यों नहीं कर पाते हैं समय नहीं है या मन नहीं लगता मन और सकता है उचट जाता है कोसिश तो करता हूँ मैं बजन भी करूँ सब करूँ लेकिन एक कुपाई कीज़े, आप सेबा करना शुरू कर दीज़े, जैसे अपने तन की करते न, वैसे ही बाबा खाटू की करो, इशनान करवाओ, तेल फुले इत्र लगाओ, तेलक चंदन लगाओ, अगर कोई विग्रह है, विग्रह यानी चित्र, बस्तर पहनाओ, फूल माला पहन आओ, 2-4 महिने लगेगे, आपका मन रमने लगेगा, धीरे-धीरे बाते होने लगेगे, धीरे-धीरे मुलाकाते होने लगेगे, प्रैमबढ़ जाएगा, मन इस्तिर हो जाएगा, नो उनके रूप मैं स्यामबाबा की है मैं पास, और वो छोटे वो, विग्रह मिलता है न उनका तो, हाँ, तो मैं श्याम बाबा की, उनकी भी कर सकता हूँ, हाँ, क्या दोस, कोई पूजा करने से कोई दोस नहीं, करो, बेजिजग करो, एक वर सवाल था, मैं सुनना है कि घर में जो पूजा इस्तल है, और भगवान की एक मूर्ती, जो से मैं, मूर्ती नहीं रख सकत हैं, जो की, और मंदिर का अलग साज होता है, तो घर का और भार का, मंदिर का, ग्यारा अंगुल के नीचे घर के ठाकुर जी की सेवा होनी चाहिए, स्रिविलिंग, बिग्राय, ग्यारा अंगुल से कम, बाकी से इस मंदिर में, धन्यवाद, आजी, ठीक है, खड़े हो आप हो जाएं, प्रणाम माराज जी, जहां हम निवास करते हैं, वहाँ पे जो भगवान बिठा रखे हैं, वहाँ पे हनमान जी का इस्थान दे सकते हैं क्या, घर के पूजा मंदिर में, प्राहण पृतिष्टित या केबल पूजा करने के लिए, बिलकु दे सकते हैं, लोग मानते हैं खतरनाग, श्री हनमान जी वरावर सौम्य, सरल, सुहद, प्रिय, और एकदम सरल, विनम्र, निराभ मानी, कोई दूसरा देवता नहीं है, तब गोश्वामी जी को लिखना पड़ा, और देवता चितना हनुमत से ही, सर्वसुकरी, तो मां बे जिजक, यह मा बे आनके चलना कि आपका भाई है।